पटना क्या हो गया? चलिए कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, हम जैसे मैंने कहा था डेढ़ घंटे की क्लासेस होगी। मंडे से जो मैंने कहा था कि आपको टेस्ट जो practice set one two three four five six seven eight nine पचास सेट्स का आपको वीडियो रिकॉर्डिंग दिया जाएगा और इसमें जो भी दिक्कत आएगा पूरे मंडे टू फ्राइडे जो भी टेस्ट होगा और इस बीच में जो भी आपको दिक्कत आएगी, डाउट्स आएंगे, मेरे सुनने के बाद, सोल्यूशन देखने के बाद हम उसको डिस्कस करेंगे एवरी सैटरडे। तो आप मेहनत करने के लिए तैयार रहिए और अगर आप मेहनत करते हैं तो फिर हर चीज मुमकिन है। आइए शब्द को याद करते हैं। पहला थर्टी मिनट्स हम शब्द को समझने का प्रयास करते हैं, याद करने का प्रयास करते हैं और इसी अंदाज में आपको भी हर शब्द को याद करना होगा। एसिडिवस, मेहनती, डिलीजेंट। पटना वाले बच्चे डिस्कनेक्ट हो चुके हैं और रोहतक वाले बच्चों से मैं आग्रह करना चाहूंगा, पटना वाले बच्चे जो मैं उनको मैं देख नहीं पा रहा हूं, डिस्कनेक्ट हो चुके हैं। आप बिल्कुल पेपर में नजर मत डालिए, सिर्फ मुझे सुनिएगा। आप क्लास में जब पेपर की जरूरत हो तो पेपर में नजर डालिएगा, मैं खुद ही कहूंगा। अभी तो सिर्फ मुझे सुनना, मेरी आवाज को अपने कान तक बिना किसी प्रकार के ऑब्स्ट्रक्शन के आने देना आप, फिर देखना कैसे चमत्कार होना। यहां से बस सुन के जाना, सुनोगे हर समस्या का समाधान हो जाएगा। और जब लोग सुनाने लगते हैं ना, वहीं पे समस्या क्रिएट हो जाती है। तो सुनाने में ही समस्या आती है, सुन लिया तो फिर हर समस्या का समाधान हो जाएगा। तो कहीं कुछ ध्यान मत देना इधर से उधर। Assiduous, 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 assiduous. Assiduous का मतलब होता है डिलीजेंट, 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 डिलीजेंट। दोनों शब्द देखिएगा कैसे हम रिलेट करके याद करेंगे। डिलीजेंट यह है दिल्ली और यह है जेंट मतलब जेंट्स, लेडीज एंड जेंटलमैन, ये जेंट्स होते हैं। तो दिल्ली में रहने वाले जितने भी जेंट्स हैं, दिल्ली में रहने वाले जितने भी जेंट्स हैं, सब मेहनती होते हैं, सब एसिड्यूअस होते हैं। और जिस व्यक्ति को कोई गधा कह दे, ए डबल एस ऐश, गधा कह दे, समझ जाइए वो वाकई में मेहनती है। मोदी जी और अमित शाह को अखिलेश यादव ने कभी कहा था कि गुजरात के दो गधे आए हैं। मोदी जी पता है मोदी जी ने क्या कहा? मोदी जी रैली जब करते हैं दूसरे दिन और कहते हैं, मेरे प्यारे भाई बहनों, हाँ मैं गधा हूं, अपने सवा सौ करोड़ देशवासियों के लिए दिन रात मेहनत करने वाला इकलौता मैं गधा हूं, मैं एसिड्यूअस हूं, मैं ऐस हूं, मैं एसिड्यूअस हूं। ऐसे भी आप रिलेट कर सकते हैं, आप ऐसे भी रिलेट कर पाएंगे कि ऐसी दुआ करो मां, ऐसी दुआ करो मां कि तेरा बेटा एसिड्यूअस हो जाए, ऐसी दुआ करो मां कि तेरा बेटा एसिड्यूअस हो जाए, एसिड्यूअस, एसिड्यूअस, एसिड्यूअस हो जाए। और एक बार मेहनती हो गए तो फिर कोई आपको रोक नहीं पाएगा। जमीन पे कोई कारण नहीं जो आपको किसी क्षेत्र में आगे बढ़ने से रोक सकता है। बस आपका मेहनती हो जाना है, एसिड्यूअस हो जाना है। या दिल्ली आ जाओ, दिल्ली आते ही डिलीजेंट हो जाओगे, डिलीजेंट, डिलीजेंट, डिलीजेंट हो जाओगे। Utterly, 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 Utterly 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 का मतलब होता है completely entirely utterly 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 कैसे रिलेट करेंगे हम? कैसे रिलेट करें कि याद हो जाए? कुछ टेक्निकल बाधाएँ <clears throat> शुरुआती दौर में आएँगी, इसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे, क्योंकि कई साल बाद, कई साल बाद नहीं बल्कि साल लग गए हैं शुरुआत करने में, तो अभी चीज़ों को थोड़ा सा टेक्निकली ऑर्गेनाइज करने में दिक्कत हो रही है। बाकी बस एक दो दिन में सब कुछ सही सलामत हो, सही हो जाएगा। तो देखिए, <clears throat> बात करते हैं अटरली की। अटरली अटरली, पटना वाले बच्चे भी जुड़ चुके हैं। Utterly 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 utterly. Patna में ऐसे बच्चे जो बिल्कुल बैठे हुए हैं चिपक चिपक के, ठंडा का मौसम है, समझ सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कोरोना पता नहीं है या नहीं है, मतलब कोरोना बिल्कुल भूत की जैसा लगता है, जिसका मन कमजोर हुआ उसी को लपक लेगा। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा कि इतना भी करीब ना आ जाए आप कि, कि कोरोना आपको अपने साथ बुला ले। बाकी मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग पूरे परहेज के साथ, और मास्क तो दिख रहा है, रोज मैं आज तक देखता हूँ, आज तक में यही सुनने को मिलता है कि कोरोना को देना है मात मास्क के साथ, तो मास्क किसी का दिख नहीं रहा है। पांडे जी, ऐसा ना हो कि पांडे जी आप जेल चले जाएं इतने सारे बच्चों को। तो ध्यान रखिएगा आप सब लोग बहुत ही सुंदर, अगर मास्क है तो लगा लीजिए और नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन आप पूरी सावधानी सतर्क होकर आप सतर्कता के साथ आप क्लास कीजिएगा, ऐसा ना हो कि किसी प्रकार की अनहोनी हो जाए और हम एक दूसरे को माफ न कर पाए। अटरली का मतलब होता है संपूर्ण, entirely, utterly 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 utterly. रात में जो पी थी, रात में जो पी थी वो कंप्लीटली उतरली, अटरली उतरली, अटरली उतरली। कभी हम साउंड के अकॉर्डिंग, तो कभी टोपोग्राफी के मुताबिक, तो कभी प्रोनाउंसिएशन के मुताबिक हम शब्द को रिलेट करेंगे और रिलेट करके याद करते चले जाएँगे। अटरली, रात में जो पी थी वो कंप्लीटली उतरली, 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 utterly utterly utterly. Abominable, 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 abominable. बहुत ही सुंदर, आपके पहले बैच के स्टूडेंट आकांक्षा की सिस्टर हूं मैं। बहुत ही सुंदर पिंकी जी, मैं गुजरात से हूं सर, एक कोरोना पूरा बर्बाद कर दिया है सर आपको। I am sir, मैं बीगर हूं, इंग्लिश बीगर नहीं बेगर लिख रहे हैं लगता आप। ध्यान दीजिएगा, आपके कमेंट को मैं पढ़ नहीं पाऊंगा, इसलिए बुरा मत मानिएगा, क्योंकि अगर मैं कमेंट ही पढ़ता रहूंगा तो फिर पढ़ा नहीं पाऊंगा। तो कमेंट मैं देख लूंगा जब भी मुझे मौका मिलेगा। फिलहाल आप कंसंट्रेट कीजिए मुझे सुनने में। पता नहीं आप लोग कितने बड़े फैन हैं एक, एक टीचर का, लेकिन हम, मैं अपने विद्यार्थी का बहुत बड़ा फैन हूँ, बहुत बड़ा। क्योंकि मेरे जीवन में जितने विद्यार्थी मिले बेमिसाल मिले। मतलब मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता कि विद्यार्थी किस रूप में मेरे जीवन में आया और कितना बड़ा मैं उनका फैन हूँ। ये शायद जब आप मिलेंगे मुझसे तो शायद एहसास हो आपको, शब्दों में तो कह नहीं सकते हैं। एबोमिनेबल का मतलब होता है very bad, odious. Abominable, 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 very bad, abominable, abominable, very bad, very bad, very bad, odious, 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 abominable, abominable. एक मुन्ना की कहता है कि मुझे कि सर अब मेरी एक फ्रेंड मीना थी, मीना के लिए मैंने क्या नहीं किया, कभी बना कुत्ता तो कभी बना कमीना, मीना के लिए हर काम किया सर हमने, लेकिन अब मीना, अब मीना एबल हो गई है, अब मीना एबल हो गई है तो उसका व्यवहार मेरे प्रति एबोमिनेबल हो गया है। मैंने उसके दिन रात मेहनत किया, मैं जॉब करता था, उसे पढ़ाता था, पढ़ के वो कुछ बेहतर बने, फिर दोनों मिलकर शादी करते, फिर घर परिवार बसाते, लेकिन अब मीना इंस्पेक्टर बन गई है और उसका व्यवहार मेरे प्रति एबोमिनेबल हो गया है, एबोमिनेबल, एबोमिनेबल, एबोमिनेबल हो गया है। अब वो कहती है कि मुझे कोई और अच्छा लगने लगा है, अब मुझे डोले सोले वाले बच्चे अच्छे लगते हैं, तुम जैसा लड़का मेरा कहीं पसंद था ही नहीं, मजबूरी थी, मोहब्बत नहीं थी वो।
क्योंकि अब मीना का व्यवहार एबोमिनेबल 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 हो गया है, घृणास्पद हो गया, ओडियस हो गया है। ऑडी में चलने वाले व्यक्ति जो होते हैं उनका व्यवहार रिक्शा वाले या मारुति वाले या फिर किसी और प्रकार के सवारी वालों से क्या होता है, उनका व्यवहार ओडीएस होता है। ओडीएस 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 होता है। वो ऑडी में चलते हैं, बाकी लोग को कुछ समझते ही नहीं है, घृणा से देखते हैं उन्हें, क्योंकि वो ऑडी वाले बाबू हैं, वो उनका व्यवहार ओडीएस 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 हो गया है। Augury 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 का मतलब आभास, संकेत, ओमेन। एक मुन्ना मेट्रो के पीछे भाग रहा है, एक मुन्ना मेट्रो के पीछे भाग रहा है और मुन्ना के पीछे मुन्नी भाग रही है। लोग आवाज लगा रहे हैं, ओ मेन, ओ मेन, ओ मेन, ओ मेन, ओ मेन, ओ गिरी, ओ गिरी, ओ गिरी, ओ गिरी, ओ गिरी, ओ मेन, ओ गिरी। लेकिन मुन्ना को इसका रत्ती भर भी आभास नहीं होता है कि मुन्नी गिर चुकी है। आपके कमेंट को मैं पढ़ नहीं पाऊंगा, इसलिए बुरा मत मानिएगा, क्योंकि अगर मैं कमेंट ही पढ़ता रहूंगा तो फिर पढ़ा नहीं पाऊंगा। तो कमेंट मैं देख लूंगा जब भी मुझे मौका मिलेगा। फिलहाल आप कंसंट्रेट कीजिए मुझे सुनने में। पता नहीं आप लोग कितने बड़े फैन हैं एक, एक टीचर का, लेकिन हम, मैं अपने विद्यार्थी का बहुत बड़ा फैन हूँ, बहुत बड़ा। क्योंकि मेरे जीवन में जितने विद्यार्थी मिले बेमिसाल मिले। मतलब मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता कि विद्यार्थी किस रूप में मेरे जीवन में आया और कितना बड़ा मैं उनका फैन हूँ। ये शायद जब आप मिलेंगे मुझसे तो शायद भी होता है, बहुत सारे शब्द होते हैं, जानेंगे धीरे धीरे। तो अग्री मतलब आभास, संकेत, confront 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 confront. कौन फ्रंट पे आके, कौन है जो फ्रंट पे आके मोदी जी का सामना करेगा? मोदी जी का आज बियर्ड देखिए, बियर्ड आज दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है, किसान की शक्तियां घटते जा रही है और मोदी जी अपना दाढ़ी लंबा किए जा रहे हैं। मोदी जी ने बियर्ड क्यों बढ़ाया है? ताकि ऐसे आंदोलनकारी को अच्छे तरीके से कन्फ्रंट कर सके, सामना कर सके। कौन है जो फ्रंट पे आके मोदी जी को कन्फ्रंट करेगा? Confront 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 confront. वाक्य में मोदी जी का हो रहा है विकास, और सारे हिंदुस्तानियों का हो रहा है सत्यानाश। कन्फ्रंट करना, बियर्ड करना। लीद मतलब होता है मुलायम, लीद लीजम सपल, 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 लीद लीद। अब जानते ही हैं मुलायम जी से बड़ा कोई लीद नहीं है इस दुनिया में। हमारे मुलायम जी क्या है? लीद है। लीद हिंदी शब्द नहीं, अंग्रेजी शब्द की मैं बात कर रहा हूं। हमारे मुलायम सिंह यादव जी क्या है? लीद लीद लीद। कभी पुत्र प्रेम की तरफ जाते हैं तो कभी भातृ प्रेम उन्हें पुकारने लगता है। बेचारे इतने मुलायम, इतने बड़े लीद हैं कि इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर। हमारे मुलायम जी लीद लीजम सफल हैं, लीद लीजम सफल, लीजम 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 लीजम। जब वो ली जाम, जब वो ली जाम, जाम लेने के बाद वो भी फ्लेक्सिबल हो गई, फिर पहचान न पाई कौन पति है और कौन दोस्त है। बहुत वो लीजम हो गई, वो सफल हो गई, चप्पल के तरह बिल्कुल सफल हो गई। हर शब्द को कोई ना कोई तरीके से आप रिलेट कर सकते हो। थोड़ा सा आपके अंदर सेंस ऑफ ह्यूमर होना चाहिए। सेंस ऑफ ह्यूमर है, थोड़ी क्रिएटिविटी है, फिर देखो अंदाज बदल जाएगा आपका जीने का। हर शब्द याद होगा। लीद लीजम सफल, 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 लीद लीजम सफल। Somnambulist, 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 somnambulist. Somnambulist, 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 somnambulist. मेरे प्यारे भाइयों बहनों, लोग कहते हैं कि सोनम गुप्ता बेवफा है, सोनम गुप्ता बेवफा है। लोग कहते हैं कि सोनम गुप्ता बेवफा है, लेकिन मैं कहता हूं सोनम गुप्ता बेवफा नहीं, सोमनम्ब्यूलिस्ट है, सोमनम्ब्यूलिस्ट है, सोमनम्ब्यूलिस्ट है। सोनम सोते सोते न जाने चलते चलते किसके घर पहुंच जाती है, कौन अगल बगल सोया है सो जाती है, पता नहीं चलता है। लेकिन लोग कहते हैं सोनम तो बेवफा है। सोनम गुप्ता बिल्कुल बेवफा नहीं है। सोनम गुप्ता सोनमब्यूलिस्ट, सोमनम्ब्यूलिस्ट, सोमनम्ब्यूलिस्ट।
देखिए सोम शब्द है ना, ये नींद को दिखाता है और इसमें एम्बल है। इसमें एम्बल क्या है? ये सब रूट वर्ड है। एम्बल मतलब होता है चलना। जहां भी एम्बल लगा हुआ ना समझ जाइए चलने की बात हो रही है। और एम्बुलिस्ट क्या हो गया? सोमनम्बुलिस्ट, जो नींद में चलता है उसे सोमनम्बुलिस्ट कहते हैं। Bounty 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 bounty. बिल्कुल इसका पीडीएफ मिलेगा आप सब लोगों को। Bounty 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 bounty. Bounty का मतलब होता है मैग्नानिमिटी, बॉन्टी। एक मां अपने बेटी को समझाती है कि बेटी बंटी से मत मिला कर, बेटी बंटी से मत मिला कर। लेकिन दिल है कि मानता नहीं। बेटी को लाख मां समझाती है, बेटी चिल्लाकर कहती है कि मां प्लीज उसे बंटी मत बोलो, उसे बंटी मत बोलो, वो बॉन्टी है, बॉन्टी है, वो मेरे जीवन का उपहार है। आप उसकी बॉन्टी को नहीं जानते हैं, आप उसके मैग्नानिमिटी को नहीं जानते हैं, आप उसे प्लीज बंटी मत कहिए, वो बॉन्टी है मेरे जीवन का, बॉन्टी बॉन्टी बॉन्टी। जब भी बंटी की बात होगी आपके मन में एक बात आएगी, bounty bounty bounty, magnanimity magnanimity magnanimity, magna, magna मतलब बिग, एनिमस मतलब हार्ट, जिसका दिल भरा हो, magnanimity. Defile defile defile, defile का मतलब दूषित करना। Defile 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 defile, defile का मतलब सली करना, सली सली सली, दूषित कर देना। दे दे फाइल, दे दे फाइल, यार तू फाइल दे दे मुझे, तू फाइल दे दे, नहीं तो मेरे फाइल को तुम डिफाइल कर दोगे, मेरे फाइल को डिफाइल कर दो। दे दे फाइल, दे दे फाइल, दे फाइल, फाइल दे file, defile defile defile, defile मतलब दूषित करना, सली कर देना। डिफाइल दूषित करना, सली करना, डिफाइल दूषित करना, सली करना। सली, एक मुन्ना कहता है कि सर क्या मैं आपकी साली के साथ शिमला जा सकता हूं? क्या आपके साली के साथ क्या मैं शिमला जा सकता हूं? हमने कहा बिल्कुल नहीं जा सकते। आप मेरे साली के साथ अगर शिमला गए तो मेरी साली को आप क्या कर देंगे? सली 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 कर देंगे, आप दूषित कर देंगे, डिफाइल कर देंगे। मैं कभी भी अपनी साली को शिमला आपके साथ नहीं भेज सकता, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप क्या कर देंगे, साली को सली कर देंगे, साली को सली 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 कर देंगे आप। And dimple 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 dimple. Dimple का मतलब होता है गाल पे पड़ने वाली गड्ढा। डिम्पल डिम्पल डिम्पल। जैसे बहुत सारे लोग होंगे रोहतक में, बहुत सारे बच्चे हैं जिनके गाल पे होगा डिम्पल। पटना में बहुत सारे बच्चे हैं, उनके गाल पे भी होने होगा बहुत सारा डिम्पल। और जो ऐप के जरिए जुड़े हैं बच्चे, उनके गालों पे भी होना चाहिए डिम्पल। तो बताएगा किसके पास, हाथ उठाएंगे और बताएंगे किसके पास डिम्पल है। आलोक राज जी, पिंकी जी, पिंकी जी आपके पास तो जरूर डिम्पल होगा। आकांक्षा जी के पास भी डिम्पल था, तो बहन के पास भी डिम्पल जरूर होगा। I am dimple boy, बहुत ही सुंदर। पटना में भी काफी बच्चे हाथ उठा रहे हैं, कुछ पैर भी उठा रहे हैं। रोहतक में लगता है किसी के पास डिम्पल नहीं है। सही कहा है किसी ने, होता सबके पास है, दिखाता कोई नहीं है। बहुत अच्छी बात है। चलिए अच्छी बात है आप लोग के पास ना हो, लेकिन मैं चाहूंगा कि आपके जो हम सफर, हम निवाला, हम सफर जो आएंगे उनके पास डिम्पल हो। डिम्पल का मतलब जानते हैं पिट, पिट मतलब कॉकपिट भी होता है, जानते हैं आप प्लेन वगैरह में। तो डिम्पल जो प्रीति जिंटा के पास हुआ करता था, और भी बहुत सारे लोग हैं जिनके पास हुआ करता है, उसे कहते हैं हम डिम्पल। तो ये बहुत इजी शब्द है और कभी भूलेंगे नहीं आप। बहुतों का नाम भी होता है dimple. Impudence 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 impudence. Kapil Prajapati, आपके गाल पे भी डिम्पल है, बहुत ही सुंदर। अजीत जी, साहिल जी, आतिश जी, आदेश जी, इन सब के पास डिम्पल है, very good. Adesh Poswal ji. Impudence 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 impudence. Impudence का मतलब गॉल, टेमेरिटी। कल हमने पढ़ा था एक शब्द गॉल, टेमेरिटी टेमेरिटी टेमेरिटी, ते मेरी टी, ते मेरी टी, ते मेरी टी पीने का दुस्साहस कैसे करते हो, ते मेरी टी पीने का दुस्साहस कैसे करते हो। ये टेमेरिटी है, टेमेरिटी है, टेमेरिटी है, टेमेरिटी है, टेमेरिटी है ये। एंड इंपुडेंस मतलब दुस्साहस। तीन शब्द हो गए दुस्साहस के। इंपुडेंस, I am पू, I am पू और मैं करूंगी डांस, I am पू और मैं करूंगी डांस, क्योंकि मेरे अंदर कूट कूट कर भर गया है इंपुडेंस, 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 बदतमीजी, गॉल, टेमेरिटी, इंसोलेंस। आइए बात करते हैं confiscate, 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 confiscate.
Confiscate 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 का मतलब जब्त कर लेना। कौन फ़ीस जमा नहीं किया है? कौन फ़ीस जमा नहीं किया है? उनके सामान को कॉन्फिस्केट कर लो, उनके सामान को कॉन्फिस्केट कर लो, इंपाउंड कर लो। मेरे बैग से पाया गया पाउंड सरकार ने कर लिया इसे इंपाउंड, मेरे बैग से पाया गया पाउंड सरकार ने कर लिया impound impound impound. Doleful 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 doleful, mournful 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 mournful. नहीं चाहिए। मॉर्नफुल मॉर्नफुल मॉर्नफुल। हमारे पड़ोस में एक डॉली रहा करती थी, पड़ोस में डॉली रहा करती थी। डॉली से जब भी हम मिलते उनके लिए एक फूल लेकर जाते। मॉर्निंग में तो निश्चित रूप से मॉर्निंग में जब भी मुलाकात होती थी डॉली से, उन्हें फूल से हम उनका स्वागत करते थे। और जब जब उन्हें फूल मिलता था वो बिल्कुल खिल जाती थी, बहुत ही आनंदित होती थी। लेकिन डॉली को मॉर्निंग में जब जब नहीं मिला फूल, वो हो गई डोलफुल, वो हो गई डोलफुल। मॉर्निंग में हो गई मॉर्नफुल, मॉर्निंग में हो गई मॉर्नफुल, मॉर्निंग में हो गई मॉर्नफुल। शब्दों के साथ खेलना पड़ेगा आपको, ये मान के चलना पड़ेगा you are the king, you are the master, you are the master. और आपके इशारों पे हर चीज नाचेगा। इस भाव से अपने आप को भरो, कमजोर कमजोर मत समझना अपने आप को। मैंने कल ही कहा था कि अपने आप को बिल्कुल <clears throat> राहत इंदौरी का वो अक्सर हम आपको सुनाते हैं और अक्सर हमें वो मोटिवेट करता है कि फकीर शेख कलाम फकीर शेख और क्या क्या था उसमें, फकीर शेख इमाम कलंदर, फकीर शेख इमाम कलंदर क्या क्या है तुझे पता नहीं तेरा गुलाम क्या क्या है। ये लाइन बिल्कुल अंदर से बिल्कुल झकझोर देता है कि तुझे पता नहीं तेरा गुलाम क्या क्या है। तो you are the master, आप मास्टर हो। जो भी चीज मिले ना मास्टर के अंदाज में उसके साथ खेलो आप। कोई भी चीज करने को मिले तो ये मान के चले you are the master, फिर उसके अकॉर्डिंग अप्रोच करो, उसके बाद कदम आगे बढ़ाओ, पहले दिमाग में उसको सेट करो। सचिन तेंदुलकर भी जब भी सेंचुरी लगाने निकलते थे तो सबसे पहले अगर कल वनडे होना है तो आज रात में वो अपने मन में सेंचुरी लगाते थे, अपने मन में, और उसी अंदाज में लगाते थे कि यहां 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 छक्का चौका लगाना है। और आपने कभी सचिन को सेंचुरी लगाने के बाद उछल कर ऐसे करते हुए नहीं देखा जैसे विराट करता है, कि ऐसा लगता है कि पता नहीं लग गया सेंचुरी, लगाया नहीं हमने, ये लग गया। लेकिन सचिन जानते थे कि सेंचुरी तो हमने आज रात में ही लगा दिया है, बस दुनिया को आज सुबह दिखा देना है। सबसे पहले दिमाग में, धरती पे हर चीज मेरे प्यारे भाई बहनों, मैं बार बार कहता हूं दो बार बनती है हर चीज धरती पे, दो बार, दो बार आई है। एक बार जैसे हमारी बात करें, हम पिंकी जी की बात करें पिंकी जी कहते हैं हमारे हस्बैंड के डिम्पल है, बहुत ही सुंदर पिंकी जी। पिंकी जी की बात करें तो पिंकी जी भी धरती पे दो बार आई है। एक बार अपने मम्मी पापा के ख्यालों ख्वाबों में आई होंगी कि कैसी बेटी चाहिए जिसका रंग रूप ऐसा हो, और धीरे धीरे जैसे जैसे इस विचार में शक्तियां आती गई, आती गई, आती गई, ये विचार धीरे धीरे आकार ले लिया। धीरे धीरे पिंकी जी के रूप में एक आकार लिया, लेकिन सबसे पहले विचार आया। बिना विचार के तो आकार ले ही नहीं सकता। हर चीज धरती पे दो बार होता है। ताजमहल भी दो बार बना, एक बार अकबर के, एक बार सॉरी शाहजहां के या उसके बनाने वाले हैं, उसके दिल दिमाग में आया होगा, फिर धरती पे उतरा होगा। आपको भी पहले अपने मन में पहले यह मानना होगा कि I am an inspector, I am the prime minister of India, I am the chief minister of Bihar हो, हरियाणा हो, दिल्ली हो, जहां भी हो, ये पहले मन में आपको उतारना होगा, हृदय में बसाना होगा, तभी तो संसार में बसेगा वो। क्योंकि कहते हैं ना कि आपका शरीर ही ब्रह्मांड है, तो पहले इस शरीर में उतारो उस हर चीज को जो संसार में देखना चाहते हो। हृदय में बसाओ, मन में बसाओ, रग रग में बसा दो, फिर देखो कैसे आगे संसार में उतर आता है वो। तो निश्चित रूप से आपको मास्टर बन के आपको खेलना है शब्दों से, हर चीज से। कैजोल का मतलब होता है बहलाना, फ्लैटर करना। Cajole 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 cajole. Shahrukh Khan मिलने आते हैं काजोल से और कहते हैं कि काजोल, काजल चलो एक बार फिर से मूवी बनाते हैं, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे। आपको पता है काजोल क्या कहती है? कहती है शाहरुख अब संभव नहीं है, मेरा सिंघम लौट आया है, मेरा सिंघम लौट आया है, अब यह संभव नहीं है, अब तुम कितना भी मुझे करो कैजोल, अब मैं बहलने बहलाने और बहलने और फुसलने वाली नहीं हूं, अब मैं तुम्हारे साथ मूवी नहीं बना सकती, तुम कैजोल मुझे मत करो, अब काजोल को कैजोल करना संभव नहीं है, सिंघम लौट आया है। मेरे प्यारे भाई बहनों, फ्लैटर मतलब बहलाना, फुसलाना, चा-, चापलूसी करना, यह है anodyne. Anodyne, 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 anodyne. Anodyne मतलब पेन किलर, इनोकुअस। इनोकुअस, इनो जानते हैं, इनो हम खाते हैं हम लोग, जब भी एसिडिटी बनती है हम इनो का इस्तेमाल करते हैं।
एनोडाइन, इनो लेना इनोकुअस है, इनो लेना इनोकुअस है मतलब हार्मलेस, इनोकुअस का मतलब होता है हार्मलेस। एनोडाइन, एनोडाइन, एनोडाइन। माँ एक बेटे को समझाती है कि देखो बेटा सूरज, अन्नू से तुम जो मिलते हो मुझे पसंद नहीं है, अन्नू डायन है, अन्नू डायन है बेटा, अन्नू डायन है, अन्नू से मिला मत करो। अन्नू सबसे पहले, अन्नू सबसे पहले तेरे बाप को खाई, तेरे बड़े भाई को खाई, अब उसकी नजर तुझ पे आई है। अन्नू डायन है, उससे प्लीज मिला मत करो। लेकिन दिल है कि मानता नहीं, कौन समझाए दिल को? जो दिल से जीते हैं, दिल में तो लॉजिक होता ही नहीं है, लॉजिक तो दिमाग का है, तर्क तो दिमाग का है, दिल तो बस बच्चा है जी, पागल है जी, आप जानते ही हैं, बच्चा को फिर कौन समझाएगा तर्क से? बच्चा कभी तर्क से समझा है? दिल भी नहीं समझता है तर्क से। और कहते मम्मी अन्नू डायन नहीं है, अन्नू डायन होगी आपके लिए, संसार के लिए, मेरे लिए तो अन्नू एनोडाइन है, मेरे लिए तो अन्नू एनोडाइन है। जब भी तेरे बेटे को दुनिया दर्द देती है, वो अन्नू ही है जिसके कंधों पे मैं अपना सर रख के आँसू बहा के अपने दर्द को दूर करता हूं। वो तो पेन किलर है, वो बिल्कुल मम्मी इनोकुअस है, हार्मलेस। आप प्लीज अन्नू को डायन ना कहें। Anodyne, anodyne, anodyne. Phlegmatic, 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 phlegmatic. Flag मिट गया, फ्लैग मिट गया, हमारे आडवाणी जी का फ्लैग मिट गया, हमारे आडवाणी जी का फ्लैग मिट गया, लेकिन आज भी कैप्टन कूल। हमारे धोनी का भी फ्लैग मिट गया, हमारे धोनी का भी फ्लैग मिट गया, लेकिन आज भी फ्लैगमेटिक है, आवेगहीन है, शांत चित्त है, कूल है, फ्लैगमेटिक है, फ्लैगमेटिक है। हमें भी मेरे प्यारे भाई बहनों फ्लैगमेटिक होना चाहिए, हमें भी फ्लैगमेटिक होना चाहिए। न दुख में दुखी न सुख में सुखी, संभाव, इक्वानिमिटी जिसे कहते हैं, बिल्कुल स्थिर होना चाहिए। जो घटना घट रही है उसे देखो, वैसे ही देखो जैसे आप सड़क पे आते जाते सवारी, सड़क पे आते जाते कार को देखते हो, आ रही है जा रही है, आ रही है जा रही है, वैसे आप दूर खड़े होकर देखो, बिल्कुल शांत। विकेट गिर रहा है, धोनी को फर्क नहीं पड़ रहा, छक्का चौका लग रहा है, फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि धोनी को पता है जो होना है तो होगा ही। हम सब ड्रामा के पार्ट है, अपना अपना रोल करते हैं बिना किसी प्रभाव में आए, बिना <clears throat> गुस्सा और खुशी जाहिर किए हुए जो हो रहा है उसको जीते चलो। हमारे धोनी साहब क्या है? Phlegmatic, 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 munificent, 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 extremely generous, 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 extremely generous.
मुनिफिसेंट, मुन्नी क्या है? फ़ीस देने की जब भी बात आती है मुन्नी बिल्कुल मुनिफिसेंट बन जाती है, बिल्कुल एक्सट्रीमली जेनरस। ये यहाँ पे स्लैश नहीं होना चाहिए, एक्सट्रीमली जेनरस, स्लैश नहीं होना चाहिए, ध्यान रहे। मुनिफिसेंट, मुन्नी बिल्कुल मुनिफिसेंट है। मुन्नी आती है और कहती है मास्टर जी आपको फ़ीस कितना चाहिए बताइए, एक पेटी, दो पेटी, एक खोखा, दो खोखा, जितना खोखा बताओ हम पहुँचा देंगे, लेकिन मास्टर जी ध्यान रहे हमें इंस्पेक्टर बना दो, हम मेहनत करने को तैयार हैं, हम मुनिफिसेंट हैं, हम मेहनत भी बिल्कुल दिलो जान से करते हैं और फीस भी मुनिफिसेंट के अंदाज में देते हैं। Munificent, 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 abandon, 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 abandon. अब सारे बंधन को, अब सारे बंधन को अबेंडन कर दो, सारे बंधन को। ये जो राजनीतिज्ञ लोग जो होते हैं, जो पॉलिटिशियन होते हैं, जो प्रिस्ट होते हैं, वो आपको तरह तरह के बंधनों में बाँध के रखते हैं ताकि आप पे हुकूमत कर सके, आप पे राज कर सके, आपके माइंड को इस तरह मोटिवेट करके रखते हैं। लेकिन मेरे प्यारे भाई बहनों, हम तो कहते हैं कि जात पात धर्म संप्रदाय का बंधन अगर इसको अबेंडन कर सको तो महामानव की तरफ यात्रा शुरू हो सकती है, तब महामानव बन सकते हो, एक विशाल विराट जीवन जी के जा सकते हो। लेकिन हिंदू बन गए, मुसलमान बन गए, सिख बन गए, ईसाई बन गए, जैन बन गए, बुद्धिस्ट बन गए, तो फिर सिमट गए, फिर आपने अपने आप को सीमाओं में बाँध दिया। अदरवाइज आप पूरा आसमान, पूरा ब्रह्मांड हमारा है। हिंदुस्तानी बन गए तो फिर हिंदुस्तान ही तुम्हारा है। अगर कॉस्मोपॉलिटन हो तो पूरा संसार तुम्हारा हो जाता है। मैं तो चाहता हूँ, रोज प्रेयर करता हूँ कि भगवान मुझे भी इस बंधन को अबेंडन करने में शक्ति दो और मेरे बच्चे भी सारे बंधन को एक एक करके अबेंडन करे और हिंदू से पूरा ब्रह्मांड बने, पूरा एक महामानव बने। लेकिन ये तो जात पात इसलिए है क्योंकि जात पात के जरिए शोषण संभव है। धर्म इसलिए है, ये धर्म संप्रदाय इसलिए है क्योंकि इसके जरिए मानव को कंट्रोल किया जा सकता है। तो जिन्हें कंट्रोल में आनंद आता है वो इसी प्रकार का हथकंडा अपनाते हैं और शोषण और शासन करते हैं। लेकिन मैं कहूँगा कि प्लीज आप सारे बंधन को अबेंडन, अबेंडन, अबेंडन करो। अब बंधन को अबेंडन करना है, रेलिंग्विश कर देना है, रेलिंग्विश करना है, रेलिंग्विश करना है, रेलिंग्विश करना है, अबेंडन, अबेंडन, अबेंडन करना है। Adamant, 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 मतलब जिद्दी, स्टबॉर्न। आपकी अदा कुछ ऐसी है कि हर बात पे एडमेंट हो जाते हो। आप ऐसे मैन हो, ऐसे मैन हो जिसकी अदा कुछ ऐसी है कि हर बात पे एडमेंट हो जाते हैं। हमारे मोदी जी भी एडमेंट हो गए, हमारे मोदी जी भी एडमेंट हो गए कि मोदी जी ने जिस बिल को पास किया, अध्यादेश लाकर जिसको पास किया, उसको कैसे वापस ले सकता है।
अरे जिसके लिए अध्यादेश लेकर बिल लाए हो, उसे पसंद ही नहीं है तो फिर क्या दिक्कत है? मुझे तो पता नहीं है, लेकिन मुझे लग रहा है कि अगर इतने लोग, कई लोग मैंने सुना साठ सत्तर लोग जान गंवा चुके हैं तो मोदी जी कभी आ जाइए ऐसे। आप तो आम आदमी है, फकीर हैं, पहुँच जाइए एक बार, थैला उठाइए, झोला उठाइए और पहुँच जाइए किसानों के बीच में कि मेरे सवा सौ करोड़ देशवासियों बताइए मुझसे इस बिल बनाने में कहाँ दिक्कत आ गई। और जिस आपके बनाए, आपके लिए बनाए, आपको पसंद नहीं है तो फिर बात खत्म हो गई, हटाओ, ये लीजिए, फाड़ते हैं, यहीं पे फाड़ते हैं, हम माफी चाहेंगे, इतना तकलीफ हुई आप पूछिए तो एक बार इनसे। लेकिन हमारे मोदी जी एडमेंट हो चुके हैं। कुछ बच्चे स्टब बॉर्न है, स्टब बॉर्न है, स्टब बॉर्न है, स्टब बॉर्न है। स्टब का मतलब जानते हैं? स्टब, स्टब दिख रहा होगा आपको, आप लोग कभी सिगरेट देखा होगा आप लोगों ने बाजार में लोगों को पीते हुए, तो पीछे का एक पार्ट होता है जिसे लोग मुँह में रखते हैं, उसे कहते हैं स्टब। कुछ बच्चे इतने बड़े स्टब बॉर्न होते हैं, वो कहते हैं भाई सिगरेट, पूरे सिगरेट का पैसा दिया है ना, तो इतना इतना छोड़ के क्यों पीऊँगा, पूरा पीऊँगा, जहाँ तक पी सकता हूँ पी कर ही फेंकूँगा, क्योंकि नाम है मेरा स्टब बॉर्न। जब बॉर्न लिया था तब से मैं बिल्कुल स्टब को भी पी जाता हूँ, इसलिए लोग मुझे कहते हैं stub born, stub born, stub born. और <clears throat> ये आखिरी शब्द है absurd, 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 absurd. अब सर्द का मौसम है, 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 जबकि गर्मी होना चाहिए, लेकिन अब सर्द है, क्योंकि सब चीज असंगत, बेढंगा, बेतुका हो चुका है, एब्सर्ड हो चुका है, प्रीपोस्टेरस हो चुका है। प्रीपोस्टेरस, प्री पोस्टर, प्री में पास क्या किया, मास्टर जी ने पोस्टर बंटवा दिया बाजार में। मैंने कहा master ji this is preposterous, this is preposterous, this is preposterous, master this is absurd, this is absurd, this is absurd, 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 absurd. Sir sentence में पार्ट ऑफ स्पीच कैसे पहचाने, आज ही बताएँगे आपको पार्ट ऑफ स्पीच कैसे पहचाने, बिल्कुल चिंता मत कीजिएगा। तो देखिए ये 20 वर्ड है, ये 20 वर्ड हमने चिल्ला चिल्ला कर आपको बताने का प्रयास किया, कोशिश किया कि आपके अंदर भी कुछ लिंक करने का, स्टोरी से रिलेट करने का आपके अंदर भी स्किल डेवलप हो जाए और आप आसानी से हर शब्द को रिलेट कर सकते हो। और एक डिक्शनरी जरूर खरीदना, Oxford advanced learner dictionary, Oxford advanced learner dictionary, आप इसे ज़रूर लेना। और इन शब्दों के बारे में, क्योंकि एक शब्द के कई मीनिंग होते हैं। वो कहते हैं ना, हर आदमी के अंदर होता है दस बीस आदमी, जिससे भी मिलो कई बार मिलो, जिससे भी मिलो कई बार मिलो, हर आदमी के अंदर होते हैं दस बीस आदमी, जिससे भी मिलो कई बार मिलो। यहाँ भी मैं कहना चाहूँगा, हर शब्द के मीनिंग कई होते हैं, हर शब्द के मीनिंग दस बीस होते हैं, इसलिए जब भी पढ़ो डिक्शनरी में कई बार पढ़ो, हर बार नए मीनिंग के रूप में आपको जानने का मौका मिलेगा। अब देखिए, ये तो मैंने आपको बताया, अब इसको और भी हम कैसे बेहतर तरीके से याद रखें, याद कर सके, इसके लिए आपको ऐप में एक्सरसाइज दिया जाएगा। चाहे ऑफलाइन वाले बच्चे हैं, ऑनलाइन वाले बच्चों को तो मिल ही रहा है, ऑफलाइन वाले बच्चों को भी इस ऑफलाइन ऑनलाइन में जो एक्सरसाइज दिया जाएगा उसका भी आपको एक्सेस दिया जाएगा। मैं थोड़ा सा टेक्निकली कंसल्ट करके देखता हूँ, कंसल्टेशन लेके कि कैसे जो ऑफलाइन वाले बच्चे हैं वो ऑनलाइन में जो एक्सरसाइजेज वगैरह हैं वो कैसे उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, वो मैं बताऊंगा। बाकी जो ऐप के जरिए बच्चे जुड़े हैं उन्हें तो मिलेगा ही मिलेगा। मैं दो मिनट में आपको दिखाता हूं कि कैसे इन शब्दों को हम एक्सरसाइज के जरिए बनाएंगे ऐप में। दो मिनट का ब्रेक लीजिए, क्योंकि इस दुनिया में साढ़े तीन प्रकार के लोग होते हैं।
अब जो शब्द आपने याद किया है, अब उन शब्दों को आप कैसे, वो कैप प्रैक्टिस सेट वन डेली 20 वर्ड आपको दिए जाएँगे, ऐसे ही मैं आपको याद करवाऊँगा और हमारे ऐप में सारे एक्सरसाइज मौजूद होंगे जो आप आराम चाहे तो आप पीडीएफ निकाल लीजिए, पीडीएफ भी होगा, पीडीएफ है कि नहीं इसका सर? पीडीएफ नहीं है, इसका पीडीएफ नहीं होगा, आप इसका एक्सरसाइज वाले पार्ट में होगा। पीडीएफ तो वोकैबुलरी का होगा, पीडीएफ वोकैबुलरी जो करवाया है ये हमारे एक्सरसाइज वाले सेक्शन में होगा। वहाँ पे जैसे हमने ओडीएस शब्द बताया है, तो देखिए select the correct synonym of the given word assiduous. अब तीन शब्द आ गए यहाँ पे, कंस्ट्रेंट, डिलीजेंट, डेल्यूड, डिस्पैरेजिंग। अब इसका क्या आंसर आएगा ये आपको देखना पड़ेगा। तीन तो नए हैं, एक आंसर डिलीजेंट है, आंसर भी लिखा मिलेगा आपको। The correct answer is option B. Solution, assiduous का अर्थ होता है मेहनती और इससे समानता रखने वाला विकल्प डिलीजेंट है, इसलिए ऑप्शन बी आंसर है। Meaning of the other words, तो क्या है कंस्ट्रेंट मजबूरी, डेल्यूड मोहित करना, डिस्पैरेज निंदा, डिस्पैरेजिंग निंदा, निंदात्मक। ऐसे करके सारे शब्द मिलेंगे। अटरली ये चार ऑप्शन होंगे, सोल्यूशन होगा, लेकिन पीडीएफ फॉर्म में नहीं बल्कि एक्सरसाइज के फॉर्म में। और जो ऑफलाइन वाले बच्चे उनको कैसे एक्सरसाइज मिलेगा मैं बात करके टेक्निकल डिपार्टमेंट से मैं बताऊँगा। बाकी जो ऐप के जरिए बच्चे जुड़े उन्हें तो मिल ही रहा होगा, आपको कैसे मिलेगा ये भी आपको बताया जाएगा इन सारे शब्दों का। अब देखिए हमने 20 शब्दों का इस्तेमाल करके 55 क्वेश्चन बनाए हैं, 20 सिनोनिम्स बना दिया। देखिए 17 नंबर है ये, 20 सिनोनिम्स बनाया है हमने, 20 सिनोनिम्स दिखेगा आपको। और उसके बाद फिर 10 एंटोनिम दिखेगा। देख रहे होंगे आप कि select the correct antonym of the given word assiduous, उसी 20 में से 10 लेकर एंटोनिम दिया गया ताकि आप एंटोनिम के जरिए भी नए शब्द को जान ले। तो 30 तो यहाँ पे आ जाएँगे आप। उसके बाद स्पेलिंग एरर भी दिया गया है, स्पेलिंग एरर नहीं 20 शब्द का इस्तेमाल करके देखिए 30 है, select the correct antonym of the given word absurd. और उसके बाद आप देखेंगे 31 नंबर से in the following question four words are given out of which one word is correctly spelled. तो इस करेक्टली स्पेल्ड वाले शब्दों को भी बीच से बनाकर दिया गया है ताकि कहीं भी कोई ना कोई ऐसा जगह आपको दिखेगा, टकराएँगे, जिसे आपको याद करने में सुविधा होगी और याद करेंगे। और उसके बाद फिर fill in the blanks, fill in the blank with the most appropriate word. Blank को ब्लैंक्स करना, क्योंकि कई सारे ब्लैंक्स हैं। Fill in the blanks with the most appropriate word. अब यहाँ पे देखेंगे the government has been dash in the fight against inflation. अब एसिडियस प्लेंटी क्या आएगा ये आपको यहाँ ढूंढना है और ये सब आंसर मिलेंगे आपको सब के सब। ये 55 क्वेश्चन, 20 35 और 20 55 अब देखिए ये पचपन क्वेश्चन है, फिफ्टी फाइव, यानी पूरे बीस वर्ड को लेकर हमने पचपन क्वेश्चन बनाए हैं, ताकि कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रकार से कभी ऑप्शन में डाल दिया, एडमेंट प्लेथोरा डाल दिया, एब्सर्ड डेसिमेट डाल दिया, जो भी याद करते जाएँगे वो ऑप्शन में आते जाएँगे ताकि रिवीजन होता जाए। और इतना करने के बाद भी अगर वर्ड याद नहीं होता है तो समझिए और मेहनत करने की आवश्यकता है, लेकिन असंभव कुछ भी नहीं है। जब से ऑनलाइन आया तब से और भी चीजें बेहतर हो गई है। तो ये तो जो भी ऑफलाइन वाले बच्चे जुड़ेंगे उनको सबको ये फ्री प्रोवाइड किया जाएगा ताकि आप बेहतर तरीके से अंग्रेजी सीख सको। बाथरूम में भी बैठे हो, वहां भी आप मोबाइल है, मोबाइल में आप अंग्रेजी का एंटोनिम सिनोनिम एक्सरसाइज है वो कर रहे हो, सोल्यूशन भी आपको मिलेगा। हर जो प्रैक्टिस सेट हम करेंगे, प्रैक्टिस सेट करेंगे उसका भी सोल्यूशन मिलेगा, लिखा हुआ मिलेगा। और वीडियो में तो हम आपको सुनाएंगे सुनाएंगे, बताएंगे बताएंगे कैसे हमें प्रैक्टिस सेट को अप्रोच करना है। तो ये पीडीएफ के फॉर्म में नहीं मिलती है, बल्कि एक्सरसाइज के फॉर्म में मिलेगी। और एक बार नोट डाउन कर लीजिए, ऑफलाइन वाले बच्चे हैं उनको ये फैसिलिटी कैसे पहुंचाया जाए, <clears throat> ये क्लास के बाद डिस्कस करना मुझसे। आइए, ये शब्दों की बात थी, अब हम बात करते हैं ग्रामेटिकल एस्पेक्ट। पीडीएफ में दे दो, पीडीएफ में इसकी कोई आवश्यकता है नहीं, इसलिए पीडीएफ पीडीएफ में मैं जो वोकैब अभी हमने किया है वो वोकैब पीडीएफ के फॉर्म में मिल रहा है। ये सारी चीजें एक्सरसाइज के फॉर्म में ही चाहिए मुझे, इसलिए एक्सरसाइज के फॉर्म में ही मैंने दिया आपको, आप देख सकते हैं। एक्सरसाइज तो अपलोड हो जाएगा ना, अभी हो गया है ना, एक्सरसाइज अपलोड हो चुका है आप जो। और बाकी जो ऑफलाइन में बच्चे हैं उनको कैसे ये मुहैया करवाया जाए, बस घंटा दो घंटा का मुझे समय दीजिएगा, बात करके आपको भी फ्री एक्सेस दे दिया जाएगा इस एक्सरसाइज का। ये आपको फ्री में, ये आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिलेगा, मिलना भी चाहिए ये पीडीएफ के फॉर्म में। बाकी जो दिखाया वो एक्सरसाइज का पार्ट है, एक्सरसाइज के फॉर्म में मिलेंगे। आइए बात करते हैं, कल हमने कहा था कि हम कुछ ग्रामेटिकल बातें भी करेंगे। आइए आज की शुरुआत शब्दों से करते हैं कि हमने कहा था हमारे अंग्रेजी में 10 लाख के करीब शब्द हैं और 8 प्रकार के शब्द होते हैं। टाइप्स ऑफ वर्ड्स जो होते हैं, टाइप्स ऑफ वर्ड्स हमारे पास कितने होते हैं वो सारे बच्चे जानते हैं। टाइप ऑफ वर्ड्स आठ प्रकार का मैंने बताया था, उसमें से पहला शब्द था नाउन। आइए नाउन को समझते हैं कि नाउन है क्या। नाउन का मतलब होता है संज्ञा।
बिल्कुल सब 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 चीज बुक्स में मिलेगा आपको, हमारे बुक्स लाइब्रेरी में, ऐप में जो लाइब्रेरी है उसमें मौजूद है, आप देख सकते हैं। तो आज बात करते हैं संज्ञा नाउन की। अब देखिए नाउन के बारे में ब्रीफली मैं इंट्रोड्यूस करना चाह रहा हूं, इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है।
ध्यान दीजिएगा कि बेसिकली नाउन क्या होता है। आपने मुझे लिखते हुए देखा भी होगा तो बहुत सारी चीजें आपके दिमाग में आ गई होगी। हमने लिखा है नाउन मतलब होता है संज्ञा, टी ओ डब्ल्यू मतलब टाइप्स ऑफ वर्ड्स, क्योंकि बिना शब्द को समझे आप सेंटेंस को नहीं समझ सकते हो। बार बार समस्या आएगी जब तक कि सारे शब्दों का ज्ञान नहीं मिल जाता है। तो क्यों नहीं करते कि शुरुआत में हम शब्दों को समझ ले, ताकि आने वाले दिनों में जो सेंटेंस को जब समझना होगा तो फिर उतनी असुविधा नहीं होगी जितना असुविधा अभी हो सकता है बिना शब्द को समझे सेंटेंस तक आने में। तो हमने कहा नाउन मतलब होता है संज्ञा। नाउन क्या है? तो नाउन एक नेमिंग वर्ड है। Noun is a naming word और we can say that all naming words are nouns. जितने भी नाम देने वाले शब्द हैं सारे शब्द नाउन है। कैसे? तो नाउन बेसिकली एक नोमेन शब्द से लिया गया है। नाउन एक नोमेन शब्द से लिया गया है। आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा नोमेनक्लेचर। नोमेन शब्द से हमने डिराइव किया है, नोमेन शब्द से हमने डिराइव किया है, नोमेन शब्द से हमने डिराइव किया है। किसको? हमने नाउन को नोमेन शब्द से डिराइव किया है। नाउन को हमने नोमेन शब्द से हमने डिराइव किया है और इसका मतलब होता है नेम। नोमेन का मतलब होता है नेम, और नेम का मतलब क्या होगा? आइडेंटिटी। नाम से क्या मिलता है हमें? नाम से पहचान मिलता है। जितने भी नाम देने वाले शब्द हैं, जितने भी शब्द हैं नाम देने वाले, सब के सब नाउन है। कोई भी ऐसा जो भी आपको दिख जाए, आँख बंद करो और कुछ भी दिख जाए, वो हर शब्द नाउन है। जिसका भी पिक्चर बन जाए वो हर शब्द नाउन है। जो भी चीज आपको दिख रहा होगा, आप जैसे देखिए, इसको आप क्या नाम देंगे? रिमोट, ये भी नाउन बन गया। इसको क्या नाम देंगे आप? मार्कर, ये भी क्या बन जाएगा? नाउन बन जाएगा। इसको क्या नाम देंगे आप? ये भी क्या बन जाएगा? ये भी नाउन बन जाएगा। ये इसे हम नोज कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम? नोज, ये भी नाउन बन गया। इसे फोरहेड कहते हैं, ये भी नाउन बन जाएगा। इसके ऊपर जो काला काला जो दिख रहा है हेयर, बाल, ये भी नाउन बन जाएगा। इसे आप क्या कहोगे? इसे आप बोर्ड कहते हो, व्हाइट बोर्ड कहते हो, डिजिटल पैनल कहेंगे, आप कुछ भी कहते हैं, जो भी नाम से इसे पुकारेंगे वो नाउन बन जाएगा। इसको क्या कहेंगे आप? इसे आप कप कहते हैं, ये भी कप, कप एक ऐसा शब्द है जो इसकी पहचान बन रहा है, जो इसकी पहचान बन रहा है, ये नाउन बन जाएगा। इसके अंदर मौजूद जो चीज है काला काला, उसे क्या नाम दोगे? आप कहोगे कॉफी, आप कहोगे कॉफी। कॉफी भी एक शब्द है जो नाम दे रहा है और कुछ नहीं कर रहा है। तो नाम देने वाला जो शब्द है, पहचान देने वाला जो शब्द है, वो शब्द क्या बन जाता है? नाउन बन जाता है। All naming words are noun, all naming words are noun. जितने भी नाम देने वाले शब्द है ना, सबके सब नाउन है, सबके सब नाउन है। नाम देने का काम कौन करता है? नाउन करता है। इसलिए तो हम कहते हैं एक लाइन में आप यहां फुल स्टॉप भी लगा सकते हो कि noun is a naming word, noun is a naming word, और we can say that all naming words are nouns. Noun कहां से डिराइव किया गया है? नोमेन से, क्योंकि अंग्रेजी ऐसा शब्द, अ, लैंग्वेज है जो कई सारी भाषाओं को लेकर बनाया गया है, कई सारी भाषाओं, जैसे हमारा संविधान है वैसे अंग्रेजी है। कई सारे कंट्री के संविधान को लेकर हमने बनाया अपना संविधान, वैसे कई सारी भाषाओं को लेकर अंग्रेजी बनाया गया। चौदहवीं शताब्दी से इसकी शुरुआत मानी जाती है और आप देखिए आज करीब 600 साल हो गए, बदल गया पूरा का पूरा अंग्रेजी बदल गया। चौदहवीं शताब्दी की अंग्रेजी पढ़िए और अब की अंग्रेजी देखिए, सब कुछ बदल गया। पहले तो हैथ बोलते थे, दाऊ दी बोलते थे, अब कहाँ हैथ रहा, अब तो हैज हैव हो गया, अब तो you your हो गया, योर्स हो गया। तो ध्यान रखिएगा कि नाउन हमने नोमेन से डिराइव किया है, जिसका मतलब होता है नेम, और नेम मतलब होगा आइडेंटिटी। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, हम कह सकते हैं यहां पे, हम इसे कह सकते हैं कि नाउन बेसिकली क्या है, तो noun is equal to name और name is equal to identity. तो मेरे प्यारे भाई बहनों, ऐसा बिल्कुल कहा जा सकता है कि नाउन क्या है, आइडेंटिटी बताने वाला शब्द है, आइडेंटिटी बताने वाला शब्द है। नाउन क्या है, आइडेंटिटी बताने वाला एक शब्द है, आइडेंटिटी बताने वाला एक शब्द है। नाउन एक आइडेंटिटी बताने वाला शब्द है। Noun is equal to name, name is equal to identity. तो हम कह सकते हैं noun is noun is equal to identity. वो हर शब्द जो किसी को आइडेंटिटी दे दे, वो हर शब्द जो किसी को पहचान दे दे, वो हर शब्द जिसको नाम दे दे, वो बन जाएगा नाउन बन जाएगा। कोई भी, कोई भी चीज है, कोई फीलिंग हो, इमोशन हो, अगर उसको नाम दे रहे हो चाहे वो सीन हो अनसीन हो, टचेबल हो अनटचेबल हो, विजुअल हो इनविजिबल हो, हम अगर उसको नाम दे रहे हैं ना तो समझ जाइए वो क्या है, नाउन है। कोई फीलिंग है, आप किसी के साथ मोहब्बत से भर के पेश आ रहे हो तो क्या कहेंगे, तुम्हारे अंदर उसके प्रति कौन सा फीलिंग आया, क्या नाम दोगे इस फीलिंग का, उस फीलिंग को लव कहेंगे आप। किसी से बेरुखी से बात करते हो तो कहूँगा कि उस, तुम्हारे अंदर उसके प्रति कौन सी फीलिंग आ गई है, नफरत वाली, हैट्रेड वाली फीलिंग आ गई। ध्यान दीजिएगा, जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं वो प्लीज कमेंट कम कीजिए और ध्यान से मुझे सुनिए। अदरवाइज आप जानते हैं हम चैट बॉक्स को क्लोज भी कर सकते हैं, और जब चैट बॉक्स क्लोज हो जाएगा तो आप 100% मेरे हो जाएँगे, फिर मुझे सुनेंगे या फिर किसी और को सुनने चले जाएँगे। लेकिन आप खुद भी डिस्टर्ब मत होइए और हमें भी डिस्टर्ब मत कीजिए। आप वही चीज पढ़िए जो मैं पढ़ा रहा हूं। नोट्स क्या है, पीडीएफ क्या है, ये क्या है, वो क्या है। आप हलूल जुलूल में अपना समय बर्बाद मत कीजिए। इतने सालों का अनुभव है और इतने सारे बच्चे <coughs> जो मुझसे पढ़ चुके हैं, इतना कुछ तो बच्चे मुझे सिखा चुके हैं कि मास्टर मैं पढ़ के जा रहा हूं और बहुत कुछ हो रही जा रहा, जा रहा हूं, ताकि तुम उससे सीख कर मेरे आने वाले भाई बहनों को सिखाना। तो निश्चित रूप से मेरे बच्चे मुझे हर बैच मुझे बदल कर गया, हर बैच मुझे कुछ सिखा कर गया, हर बैच मुझे दे कर गया आने वाले बैच के लिए। तो 10 साल का ये लंबा सफर रहा है और मैं तो बहुत कहते हैं क्विक और फास्ट लर्नर रहा हूं और मुझे लर्न करना बहुत अच्छा लगता है। आज भी मैं दिन रात बहुत चीज, जैसे मैंने कहा डेली मैं 5 पेज तो पढ़ता ही पढ़ता हूं। डेली 5 पेज, मिनिमम 5 पेज का मेरा है, चाहे मोबाइल में पढ़ लूं या कहीं भी पढ़ लूं, कैसे भी पढ़ लूं, 5 पेज तो पढ़ना ही पढ़ना है, नहीं तो फिर पढ़ाने का तौर तरीका सब विस्वाद हो जाएगा। हर दिन कभी किसी की बायोग्राफी पढ़ना पढ़ रहे हैं तो बायोग्राफी कम से कम 5 पेज पढ़ना है, कोई किताब पढ़ रहे हैं तो 5 पेज पढ़ना ही पढ़ना है, डिजिटल बुक है उसको पढ़ रहे हैं 5 पेज पढ़ना ही पढ़ना है। तो आपको भी पढ़ने की आदत होनी चाहिए और इस तरह से कोई कमेंट मत कीजिए, सुनिए मुझे ध्यान से, तभी कुछ सीख पाएंगे। अदरवाइज मैंने कहा ना कि सुनाने के चक्कर में रहोगे तो फिर बार-बार नए क्रिस्टोफर की तलाश आपकी जारी रहेगी और हर बार आपको क्रिस्टोफर मिलेगा, लेकिन आपको सीख कर नहीं आओगे, खाली हाथ लौटोगे, क्योंकि आप लेने नहीं पहुंचे हो, कुछ सुनाने पहुंचते हो आप। तो प्लीज इससे पहले कि मैं चैट बॉक्स बंद कर दूं, आप प्लीज ध्यान दीजिएगा इधर। तो आपने देखा नाउन का डेफिनेशन कितना सरल है, नाउन कितना सरल है कि नाउन क्या है, नाम है। नाउन क्या है, नाम है। All naming words, all naming words, all naming words are noun. नाम देने वाला हर शब्द जिसका काम नाम देना हो, जिसका काम नाम देना हो, उसे क्या कहेंगे, नाउन कहेंगे। नाउन शब्दों में ही जीता है, शब्दों में ही मर जाता है। नाउन शब्दों में ही जीता है, शब्दों में ही मर जाता है। मंजू क्या है, नाम है। मंजू से एक व्यक्ति की पहचान हो गई।
मंजू से एक व्यक्ति की पहचान हो गई। अब उस उस व्यक्ति, उस एक लड़की थी, उसको एक पहचान दिया गया मंजू के ज़रिए। शीला के ज़रिए पहचान मिला, सपना के ज़रिए पहचान मिला, एक आकार था, उसको नाम दिया गया। उसे लोग सपना कहते हैं तो कोई सनी कहता है, कोई आसाराम, कोई राम रहीम कहता है। ये सब क्या है? पहचान है। ये सब क्या है? पहचान। तो पहचान देने वाला हर शब्द क्या बन जाएगा? नाउन बन जाएगा। तो फ़िलहाल यही दिमाग में रखिए, noun is a naming word, noun is a naming word, noun is a naming word, all naming words are noun. अब बात करते हैं नाउन हमारे पास कितने प्रकार के होते हैं। जो भी बच्चा लगे कि क्लास से हटके कुछ बातें कर रहा है चैट बॉक्स में, उसे ब्लॉक कर दो। बहुत बच्चे हैं जो पढ़ना चाहते हैं, उनके साथ ही चले तो ज्यादा बेहतर है। काइंड्स ऑफ नाउन, क्योंकि एक सरा वालू है सबको सरा देता है। देखिए काइंड्स ऑफ नाउन की बात करें हम तो ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट के मुताबिक हमारे पास दो प्रकार के नहीं बल्कि पाँच प्रकार के नाउन होते हैं। पारंपरिक तरीके से बात किया जाए तो common noun, proper noun. Common noun जिसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, प्रॉपर नाउन। पहली बात देखो कि हमारे पास मान लो नाउन आ गया, इतने सारे हमारे पास नाउन मिले, इतने सारे हमारे पास नाउन मिले, नाउन मिले, इतने सारे हम हैं प्रॉपर नाउन।
नाउन। पहली बात देखो कि हमारे पास मान लो नाउन आ गया, इतने सारे हमारे पास नाउन मिले, इतने सारे हमारे पास नाउन मिले, नाउन मिले, इतने सारे हमारे पास नाउन आ गए। अब इतने सारे नाउन आ गए, इतने सारे नाउन मिले हमें। अब हम क्या करते हैं, लॉजिकली सोचना। आप होते ग्रामरियन के जगह आप भी ऐसे ही करते कि यार इतने नाउन हैं तो इसके इस्तेमाल करने के लिए हमें एक जैसे नाउन को एक तरफ करना पड़ेगा, एक जैसे नाउन को एक तरफ कर लो, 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 और फिर जब जिसकी जरूरत हो फिर उसके मुताबिक इस्तेमाल करते चले जाओ। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आर्मी का जब बहाली निकलता है तो उसमें क्या होता है, बहुत सारे हजारों की संख्या में लोग पहुंचते हैं, और वहां पे हम क्या करते हैं कि 100, 200, 1000, 2000, 10,000, 50,000 को हम सिलेक्ट करते हैं और फिर उसके मुताबिक देखते हैं कि इस प्रकार का लड़का आर्मी बनेगा, इस प्रकार का लड़का को कुक बनाया जाए, इस प्रकार के लड़का को आर्मी में डॉक्टर बनाया जाए, इस प्रकार के लड़का को ये बनाया जाए। हम पहले आइडेंटिफाई करते हैं और फिर सही जगह उसका इस्तेमाल करते हैं। हमारे पास 10 लाख शब्द हैं अंग्रेजी में, 10 लाख वर्ड्स अंग्रेजी में है, उसमें से पाया गया कि कुछ हमारे पास नाउन है। नाउन कैसे पहचाने, तो हमने 10 लाख में उसको अलग कर दिया जिसका काम था नाम देना, जिसका काम था नाम देना, जिसका काम था नाम देना, उसको हमने अलग कर लिया। और जब उसको अलग कर लिया तो फिर पता चला कि इसमें भी बहुत ऐसे हैं जो एक जात के हैं, कुछ इस जात के हैं, कुछ इस जात के हैं। तो वैसे करते करते हमने क्लासिफाइड कर दिया। क्लासिफाइड कर दिया कितने प्रकार में, तो 5 प्रकार। कॉमन, प्रॉपर, कुछ नाउन कॉमन नाउन का क्वालिटी पाया गया, कुछ में प्रॉपर का पाया गया, कुछ में मटेरियल का पाया गया, कुछ में कलेक्टिव का पाया गया, कुछ में एब्स्ट्रैक्ट का पाया गया। और हमने 5 प्रकार के नाउन को क्लासिफाई कर दिया कि ये हमारे पास इतने, अ, 2.5 लाख हमारे पास नाउन है। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, इसको सही मत मान लेना। ढाई तीन लाख मान लेते हैं, 3 लाख नाउन है और 3 लाख में कुछ कॉमन नाउन है, कुछ प्रॉपर है, कुछ मटेरियल है, कुछ कलेक्टिव है, कुछ एब्स्ट्रैक्ट है। लेकिन मेरे प्यारे भाई बहनों, ये पारंपरिक कॉन्सेप्ट के मुताबिक हुआ। लेकिन मॉडर्न कॉन्सेप्ट में दो विचार है, दो स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। क्या है, कुछ कहते हैं कि कॉमन और प्रॉपर दो नाउन होते हैं, तो कुछ कहते हैं कि नाउन दो प्रकार का होता है, एक कंक्रीट नाउन और एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एक कंक्रीट नाउन जिसे, जिसका फिजिकल एग्जिस्टेंस है, जैसे ये कंक्रीट नाउन हो गया, इसका फिजिकल एग्जिस्टेंस है, और एक हो गया एब्स्ट्रैक्ट नाउन, भाववाचक, जैसे लव, लव जैसे चाइल्डहुड जिसका कोई फ़िज़िकल एग्जिस्टेंस नहीं है। तो एक जो फिजिकली एग्जिस्ट करते हैं, दूसरा जो फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो दो प्रकार का एब्स्ट्रैक्ट हो गया, एब्स्ट्रैक्ट और कंक्रीट नाउन। लेकिन from examination point of view और जो एक्चुअलिटी में एग्जिस्ट करता है, जो हर जगह अप्लीकेबल है, जो जनरलाइज्ड है, वो है दो, ये कॉमन और प्रॉपर। कॉमन और प्रॉपर हमारे पास मॉडर्न कॉन्सेप्ट के मुताबिक इसलिए हुआ कि देखिए हर चीज में शोध होता है, हर चीज में। पहले हमारे पास मोबाइल का देखिए प्रारूप कुछ और था, चलिए मोबाइल की बात नहीं करते। टीवी हमारे पास क्या वो लकड़ी का दरवाजा होता था, फिर ऐसे खुलता था और उसके बाद फिर पीछे न जाने उसका कितना बड़ा पेट हुआ करता था, लोग का पेट आगे बढ़ता उसका पेट पीछे बढ़ता था और बहुत जगह ऑक्यूपाई करता था वो। अब देखिए टीवी कितना सुंदर स्लीक, बिल्कुल ऐश्वर्या की कमर से भी बिल्कुल पतली सी हो गई है। क्या घर में कहीं भी चिपक जाता है, देखिए ना यही चिपका हुआ है इतना बड़ा टीवी, सामने भी टीवी लगा, कितना पतला दुबला टीवी। कैसे हुआ? रिसर्चर्स आए, रिसर्चर्स आए और उन्होंने रिसर्च करके दिखाया कि नहीं हमारे पास नैनो टेक्नोलॉजी है। मोबाइल तो आजकल मेरे प्यारे भाई बहनों इतना छोटा हो गया है कि कहां छुप जाता है पता नहीं चलता, वाइब्रेशन फील होता है, किसी के बगल में खड़ा हो तो पता चला कुछ वाइब्रेट कर रहा है, अब कौन सा अंग वाइब्रेट कर रहा है पता नहीं चल पाता है क्योंकि वो छुपा हुआ होता है। तो ध्यान दीजिएगा, लेकिन पहले हम common proper material collective abstract को समझते हैं। यहां भी रिसर्च, रिसर्चर्स आए, यहां भी स्कॉलर्स आए और रिसर्च किया और यह साबित कर दिया कि एक्चुअलिटी में दो ही प्रकार का नाउन एग्जिस्ट करता है, कॉमन और प्रॉपर। Let's know how, कैसे।
कॉमन मतलब होता है जातिवाचक। कॉमन का मतलब होता है जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक जिससे पूरा जात का बोध हो जाए। अब एक प्रकार का नाउन ऐसा मिला जो पूरे जात का बोध करवा देता है। एक नाउन ऐसा मिला मेरे प्यारे भाई बहनों जो पूरे जात का बोध करवाता है। एक नाम लो हजारों का बोध हो जाएगा, एक नाम लो हजारों का बोध हो जाएगा, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। एक नाम लो, जैसे हमने कह दिया मार्कर, जैसे मैंने मार्कर कहा, मार्कर कहने से दुनिया में जहां जहां मार्कर मौजूद है सबका बोध हो गया, यानी मार्कर कॉमन नाउन की कैटेगरी में आएगा। एक नाम से जब अनेकों का बोध हो जाए, एक नाम से मेरे प्यारे भाई बहनों जब अनेकों का बोध हो जाए, वो कॉमन नाउन कहलाता है, वो जातिवाचक संज्ञा कहलाता है, वो कॉमन है। Teacher, teacher is a common noun, teacher is a common noun. क्यों? क्योंकि टीचर सिर्फ अकेला मैं नहीं, वो पहचान जो मुझ में भी है और वो पहचान औरों में भी है, वो पहचान मुझ में भी है और औरों में भी है, वो पहचान कॉमन है, वो नाम कॉमन है, इसलिए कॉमन नाउन कहेंगे। Teacher is a common noun. Teacher Christopher Phoenix भी है और टीचर हजारों लोग भी हैं, यानी teacher is a common name. ये कॉमन नाउन हो गया, ये कॉमन आइडेंटिटी है, कॉमन पहचान है। Dog common noun, tiger common noun, India नहीं, कॉमन नहीं है। कंट्री कॉमन नाउन, इंडिया भी कंट्री है, पाकिस्तान भी कंट्री है, श्रीलंका भी कंट्री है, चाइना भी कंट्री है, ये कंट्री कॉमन है। लेकिन मेरे प्यारे भाई बहनों, जब एक नाम से अनेकों का बोध हो जाए, वो पहचान जो मुझ में भी है औरों में भी है, वो कॉमन कहलाता है। लेकिन वो पहचान जो सिर्फ व्यक्ति विशेष तक ही सीमित रह जाए, जो पहचान सिर्फ मुझ तक ही सीमित रह जाए, उस पहचान को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं, उस पहचान को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। अब जरा देखना, मैं कहता हूं सपना, तो सपना आई है, सपना डांस कर रही है, तो क्या सारी लड़कियों का बोध हो गया? लेकिन गर्ल कहने से सारे लड़कियों का बोध हो जाता है, बॉय कहने से सारे बॉय का बोध हो गया, जो जो अपने आप को बॉय समझता है सबका बोध हो गया। मैन कहने से सारे मैन का बोध हो गया, वुमन कहने से सारे वुमन का बोध हो गया। ये प्रॉपर नहीं, कॉमन है। लेकिन सपना, सनी खिलौनी, सपना चौधरी, आसाराम, राम रहीम, ये सब क्या है? ये सब प्रॉपर नाउन है। प्रॉपर नाउन को हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि वो पहचान जो व्यक्ति विशेष तक सीमित रह जाए, या यूं कहिए जहां पे the only one का भाव आ जाए, जहां पे the only one का भाव आ जाए, जहां पे the only one का भाव आ जाए, समझ जाइए सिर्फ वही है, सिर्फ अकेला वही, चाहे व्यक्ति हो या वस्तु हो, स्थान हो, कुछ भी हो, उसे हम क्या कहेंगे? उसे कहेंगे हम proper noun. The only one, the Taj Mahal proper noun, Sapna the only one, Narendra Damodar Das Modi the only one, Christopher Phoenix the only one, Suraj the only one, Mohit the only one, Pragati the only one, Pinky the only one, Kaushik Sharma the only one. मेरे प्यारे भाई बहनों, ये सब प्रॉपर नाउन है। हमारी पिंकी जी का फेवरेट एनिमल है dog. Dog is a common noun, लेकिन जब ये डॉग खरीदती हैं और डॉग का नाम रख देती हैं क्या, Nawab. Dog is a common noun, लेकिन जब कहते हैं नवाब, जरा सुन, सुनना ध्यान से कि डॉग मतलब क्या हो गया, कुत्ता। अगर पिंकी जी कहती हैं डॉग कम here, तो सारे कुत्ते पहुँच जाएँगे। जो जो अपने आप को कुत्ता समझते भाई बहनों, वो सब पहुँच जाएगा, क्योंकि कहते मैं भी कुत्ता हूँ। करते करते हर व्यक्ति जो अपने आप को कुत्ता समझता है पहुँच जाएगा। पिंकी जी आपने तो डॉग कहा था, डॉग तो मैं भी हूँ, क्योंकि डॉग एक कॉमन पहचान है। लेकिन जब वो कहती हैं पिंकी जी नवाब बेटा नवाब कम here, तो सिर्फ वही आएगा जिसका नाम नवाब है। The only one, the only one. तो जहाँ पे the only one का बोध हो जाए, समझ जाना वो प्रॉपर नाउन है। प्रॉपर नाउन से एक का बोध होता है, कॉमन नाउन सबका बोध करवाता है। कंट्री सबका बोध हो गया, इंडिया सिर्फ इंडिया, दिल्ली सिर्फ दिल्ली का, बिहार सिर्फ बिहार का। लेकिन स्टेट, स्टेट तो दिल्ली भी है, स्टेट तो हरियाणा भी है, स्टेट तो बिहार भी है, स्टेट तो यूपी भी है, राजस्थान भी है, मध्य प्रदेश भी है, यानी स्टेट कॉमन नाउन हो गया। लेकिन Madhya Pradesh the only one, Rajasthan the only one, यानी ये प्रॉपर नाउन हो गया। अब जा देखना मटेरियल नाउन, जिसे हम कहते हैं द्रव्यवाचक संज्ञा। अब देखो जब नए रिसर्चर्स आए, उन्होंने कहा मटेरियल नाउन, कलेक्टिव नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन, ये सब कॉमन नाउन के ही जैसे थे, ये सब कॉमन नाउन के ही जैसे थे, ये तो अलग-अलग रूप था, ये तो कॉमन नाउन के अलग-अलग रूप हैं। ध्यान देना, रूप और प्रकार में क्या अंतर है, रूप और प्रकार में क्या अंतर है, ये ध्यान देना, रूप और प्रकार में क्या अंतर है। जैसे हमारे भगवान के तीन प्रकार होते हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश, ये इनके तीन प्रकार हैं, तीनों का काम अलग-अलग है, तीनों का काम अलग-अलग है। एक सृजन करता है, एक पालता है और एक सर्वनाश कर देता है। लेकिन मेरे प्यारे भाई बहनों, हमारे विष्णु जी के कई रूप हैं, हमारे विष्णु जी के कई रूप हैं, कभी राम बन के तो कभी श्याम बन के। राम बन के जैसा नहीं ले पाए, श्याम बन के जैसा लेने पहुँच गए। ये इनके रूप हैं, प्रकार नहीं है। प्रकार तो तीन ही है, उसी प्रकार प्रकार दो ही है, कॉमन और प्रॉपर। ये मटेरियल, कलेक्टिव, एब्स्ट्रैक्ट, ये कॉमन नाउन का रूप हो गया।
अब देखो मटेरियल नाउन, जैसे मान लीजिए कॉफी मटेरियल नाउन है, कॉफी, प्लास्टिक, मिल्क, ये सब क्या है, कॉमन नाउन है। अगर सोचो अब मटेरियल नाउन है, हम अगर ऐसा कहते हैं कि rice is not good for your health, rice is Pinky ji, rice is not good for your health, rice is not good for your health. थोड़ा सोचो, हमने राइस बोलकर जहां जहां राइस वाला मटेरियल होगा सबका बोध हो गया ना। वो मटेरियल जिसके अंदर राइस की क्वालिटी होगी सबका बोध हो गया। आपके घर में भी राइस, मेरे घर में भी राइस, हर जगह जगह कोने कोने में आपको राइस मिल जाएगा। हमने कहा gold is a precious metal, वो हर मेटल का बोध हो गया जिसके अंदर गोल्ड वाली क्वालिटी है। तो गोल्ड तो यहां भी है, गोल्ड तो वहां भी है, हर जगह जगह पे गोल्ड है, यानी गोल्ड तो कॉमन हो गया ना। एक ऐसा नाम है जो अलग अलग जगहों पे पाया जा रहा है, लेकिन ताजमहल एक ही जगह पाया जाएगा, क्रिस्टोफर यही है, लेकिन गोल्ड आपके पास एक मेटल होगा जो गोल्ड कहलाएगा, मेरे पास एक मेटल है जो गोल्ड कहलाएगा, मेरे पास एक मटेरियल है जिसे राइस कहते हैं। यानी कॉमन नाउन, मटेरियल नाउन के अंदर भी कॉमन नाउन का गुण छुपा हुआ है। कलेक्टिव नाउन जिसे समूह का बोध होता है, जिसे झुंड का बोध होता है। जैसे हम बात करते हैं टीम की, फैमिली की, क्लास की। अगर मैं कहता हूं class must be united, class must be disciplined, और टीम मस्ट बी यूनाइटेड, और फैमिली मस्ट बी सपोर्टिव, तो बता दो फैमिली कहने से the only one का बोध हो रहा है क्या? चाइल्ड, जब हम कहते हैं a class must be disciplined, तो क्लास कहने से the only one का बोध होता है। जहां जहां क्लास है सबका बोध हो गया, हर क्लास का बोध हो रहा है। लेकिन मैं कहता हूं Sapna Chaudhary must be disciplined, तो सिर्फ the only one, सिर्फ सपना चौधरी का बोध हो रहा है। उसी प्रकार अगर हम बात करते हैं कलेक्टिव नाउन, तो ये भी क्या हो गया, ये भी इसके अंदर भी कॉमन नाउन का गुण छुपा हुआ है। फैमिली कहने से सबका, सारे फैमिली का बोध हुआ, टीम कहने से सारी टीम का बोध हो गया, जूरी कहने से सारे जूरी का बोध हो गया, क्राउड कांग्रेगेशन मॉब कहने सारे मॉब का बोध हो गया। और एब्स्ट्रैक्ट नाउन जिसे कहते हैं भाववाचक संज्ञा, जिसे कहते हैं भाववाचक संज्ञा, जिसे हम कहते हैं भाववाचक संज्ञा, कहने का मतलब क्या हुआ? भाववाचक संज्ञा का मतलब क्या हुआ? जिसका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं हो, जैसे ब्यूटी, जैसे लव, कहां है दिखा दो ना, लव को मैं टच करना चाहता हूं, करवा दो ना, टच नहीं हो पाएगा टच। ब्यूटी को कैसे टच करोगे? अरे चाइल्डहुड को छूना चाहता हूं, चाइल्डहुड नहीं टच कर सकते, फिजिकल एग्जिस्टेंस है ही नहीं इसका। लेकिन देखो अगर चाइल्डहुड कहते हो आप, आपने गीत सुना होगा, बचपन हर गम से बेगाना होता है, बचपन हर गम से बेगाना होता है, बचपन हर गम से बेगाना होता है। तो जरा बताना, बचपन हर गम से बेगाना होता है, इसमें क्या सिर्फ मेरे बचपन का बोध हो रहा है, सिर्फ पिंकी के बचपन का बोध हो रहा है, सूरज के बचपन का बोध हो रहा है, रितिका के बचपन का बोध हो रहा है, दयानंद के, दयानंद मीना के बचपन का बोध हो रहा है, प्रिंसिपल के बचपन का बोध, सबके बचपन का बोध हुआ। Beauty is only skin deep, ये तो कहावत ही है कि physical beauty has no value, no importance, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन के अंदर भी कॉमन नाउन का गुण छुपा हुआ है। तो जो रिसर्चर्स थे बिल्कुल सही कहा उन्होंने कि बेसिकली हमारे पास दो ही प्रकार के नाउन होते हैं, कॉमन और प्रॉपर, कॉमन और प्रॉपर। अब आप जानते हैं कि कॉमन नाउन के कितने प्रकार हैं, रूप की बात नहीं कर रहा हूं, कॉमन नाउन के कितने प्रकार हैं आइए समझते हैं। हम बात करते हैं कॉमन नाउन। कॉमन नाउन हमारे पास कितने प्रकार के होते हैं? कॉमन नाउन हमारे पास दो प्रकार के होते हैं, काउंटेबल, हम उसी अंदाज में चीजों को सीखेंगे, जाने, जानेंगे जिससे आपको कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में 100% मार्क्स आए, 100% मार्क्स आए, 100% मार्क्स आए। तो ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, अपने आप में कंट्राडिक्ट करने के चक्कर मत रहिएगा। पहले मुझे सुनिएगा, गाय की तरह पहले पूरा खाना भर लीजिए पेट में और उसके बाद इत्मीनान से बैठ के चबाइएगा उसे। आप सोचिएगा, चिंतन कीजिएगा, मास्टर ने क्या पढ़ाया, मैंने क्या सीखा था, और दोनों में लॉजिकली कौन करेक्ट लग रहा है, कौन सही लग रहा है, क्या लग रहा है। क्लास के बाद, not in the class और before the class, only after the class. Uncountable noun. अब देखिए काउंटेबल नाउन है। अब पूछेगा आपसे कि काउंटेबल नाउन क्या है, तो बचपन में मैं भी यही कहता था, काउंटेबल काउंट करने योग्य, अनकाउंटेबल जो काउंट करने योग्य नहीं हो। बचपन से ही पढ़ाया जाता था। बहुत हद तक ये बात भी सही है, जचती है बात, ये मन को भाती है कि काउंटेबल नाउन उसे कहते हैं जिसे काउंट किया जा सके, अनकाउंटेबल नाउन उसे कहते हैं जिसे हम काउंट नहीं कर सकते। कहते पांडे जी बैठ के पढ़ रहे हैं, ध्यान से समझिएगा। काउंटेबल नाउन जिसे हम काउंट कर सकते हैं, बात सही है, लेकिन ये बचपन की बात थी। अब हम बड़े हो चुके हैं, अब कॉम्पिटेटिव अंदाज में चीजों को जानेंगे जिससे हमें 100% मार्क्स आए, 100% मार्क्स आए, 100% मार्क्स आए। जहां भी होना 100% होना, जहां भी होना 100% होना, जो भी करना 100% करना। अगर किसी से नफरत है तो 100% करो आप, किसी से मोहब्बत है तो 100% करो। एक दो परसेंट भी कम हुआ मजा नहीं आएगा, एक दो परसेंट भी कम हुआ तो मजा नहीं आएगा। इसलिए कुछ भी करो तो 100% करना, फिर बात समझ में आ जाएगी। देखो जब तक 100% नहीं करोगे ना, आगे नहीं बढ़ोगे आप। जब तक पूरा नहीं होगे ना, आगे नहीं बढ़ सकते। 100% होने के बाद भी जब तक ग्लास भरेगा नहीं, पानी आगे नहीं बढ़ेगा। पानी जब तक भरेगा नहीं ग्लास में, वो आगे नहीं जा सकता, ऊपर नहीं उठ सकता, इधर उधर नहीं गिर सकता।
तो अगर आप जानते हो कि ये काम आपके लिए इंस्पेक्टर बनना या जो काम करने के लिए आप जा रहे हो वो काम आपके लिए सही है, गलत है, सफलता मिलेगी नहीं मिलेगी, अच्छा है या बुरा है, इसके लिए आपको एक ही सूत्र है कि जो भी काम मिले वो आपके लिए उचित है अनुचित है, इसके लिए उस काम को 100% कर दो। आप 100% कर दिए, जिस दिन 100% कर दिए ना, उसी दिन आपको समझ में आ जाएगी कि ये मेरे लिए है या नहीं है। लेकिन आज 100% जब तक नहीं होगा, इस साल दर साल आपको गुजरता चला जाएगा, 4 साल लग जाएगा, फिर समझ में आएगा ओ my God ये चीज तो मेरे लिए था ही नहीं। क्यों? क्योंकि 4 साल में जाके आपने अपना 100% दिया, तब बात समझ में आई। जब तक कोई चीज पूरा नहीं होता है ना, तब तक वो किसी और दिशा में नहीं जाता है। तो हमेशा ध्यान रखना, कहीं भी होना ना, 100% हो जाओ, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। काउंटेबल नाउन किसे कहेंगे हम? तो आइए देखते हैं, इसे हम जानने का प्रयास करते हैं। जितना आपको विलंब लगेगा 100% होने में, सफलता मिलने में, रिजल्ट मिलने में, उतना ही विलंब होगा। Countable noun, a noun which can't be made plural is called countable noun. A noun which can't be made plural is called countable noun. ये कहना बिल्कुल गलत होगा। A noun which can't be and a noun which can be. A noun which can be made plural is called countable noun. जिसका हम बहुवचन बना सकते हैं, जिसका हम बहुवचन बना सकते हैं वो काउंटेबल नाउन है। चाहे आप काउंट करें या ना करें, अगर बहुवचन बन सकता है तो वो काउंटेबल नाउन है। जैसे देखिए बॉय, जैसे आप बताइए गर्ल, गर्ल, जैसे आप देखिए मैन, ये काउंटेबल है। क्यों? चाहे आप count, which can be made plural is, ये कहना बिल्कुल गलत होगा। A noun which can't be and a noun which can be. A noun which can be made plural is called countable noun. जिसका हम बहुवचन बना सकते हैं, जिसका हम बहुवचन बना सकते हैं वो काउंटेबल नाउन है। चाहे आप काउंट करें या ना करें, अगर बहुवचन बन सकता है तो वो काउंटेबल नाउन है। जैसे देखिए बॉय, जैसे आप बताइए गर्ल, गर्ल, जैसे आप देखिए मैन, ये काउंटेबल है, क्यों? क्योंकि बॉय का बॉयज हो सकता है, ये गर्ल का हम गर्ल्स कर सकते हैं, ये काउंटेबल है, मैन का मेन कर सकते हैं, इसका मतलब है बॉय काउंटेबल है, गर्ल काउंटेबल नाउन है, मैन काउंटेबल नाउन है। तो अनकाउंटेबल नाउन क्या होगा? आइए देखिए, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप सब लोग। Uncountable noun, a noun which can't be made plural, a noun which can't be made plural is called uncountable noun. जैसे आप देखिएगा, जैसे मिल्क, जैसे टी, जैसे वाटर, जैसे एडवाइस। अब देखिए मिल्क का आपने कभी मिल्क सुना है क्या? बहुवचन हुआ है क्या? कभी आपने टीज सुना है क्या? कभी आपने वाटर का वाटर सुना है क्या? कभी आपने एडवाइसेस देखा है क्या? देखिए प्लूरल बनाने का मतलब क्या हुआ? प्लूरल बनाने का मतलब क्या हुआ कि एक से ज्यादा हो जाए जिसकी संख्या। जैसे बॉय का बॉयज हुआ, एक से ज्यादा हो गया, गर्ल का गर्ल्स हुआ, एक से ज्यादा हो गया, मैन का मेन हुआ, एक से ज्यादा हो गया, टेबल का टेबल्स हुआ, एक से ज्यादा हो गया, चेयर का चेयर्स हुआ, एक से ज्यादा हो गया। लेकिन बताइए मिल्क का मिल्क, कभी आपने कहा भाभी भाभी बहुत भूख लगी है, भाभी भाभी दूधे दे दूधे, भाभी दूधे दे दो दूधे, कभी आपने दूधे कहा क्या? अरे ओ भाग्यवान, अरे चाइया लेके आओ चाइया, थोड़ा सा पानिया पिला दो पानिया, कभी चाइया पानिया दूधे कभी सुना है क्या? नहीं सुना है। क्यों नहीं सुना? क्योंकि अनकाउंटेबल नाउन है, और अनकाउंटेबल नाउन का मेरे प्यारे भाई बहनों हम बहुवचन नहीं बना सकते हैं। अनकाउंटेबल नाउन का बहुवचन नहीं बन सकता है। फिर, फिर ये वाटर का वाटर्स तो मास्टर जी मैंने सुना है, वाटर का वाटर्स तो मैंने सुना है, एडवाइस का एडवाइसेज भी सुना है, सैंड का सैंड्स भी सुना है मास्टर जी, आयरन का आयरन्स भी सुना है, गोल्ड का गोल्ड भी सुना है, मनी का मनीज भी सुना है।
तो सुना है तो बिल्कुल सही सुना होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये वाटर, वाटर्स, एडवाइस, एडवाइसेज, ये वाटर का बहुवचन नहीं है, ये एडवाइस का बहुवचन नहीं है। तो फिर क्या है? तो अंग्रेजी में ऐसे बहुत शब्द हैं जिसमें एस और एस लगाकर हम नए प्रकार के शब्द का निर्माण करते हैं। हम उसकी संख्या एक से दो नहीं करते हैं। पानी का पानिया एक से दो पानी नहीं हुआ, बल्कि नए शब्द का निर्माण हुआ। एडवाइस सलाह का सलाहें नहीं हुआ, एक से दो नहीं हुआ। प्लूरल का मतलब तो यही होता है एक से दो हो जाना, एक से दो नहीं हो रहा है बल्कि नया शब्द बन रहा है। अंग्रेजी में यह आपको जान, जान, जान के जाना होगा कि अंग्रेजी में बेसिकली क्या होता है कि हम कई शब्दों में एस और एस लगाकर नए शब्द का निर्माण कर देते हैं। वाटर का वाटर्स हुआ, पानिया नहीं समंदर हो गया, अर्थ बदल गया। सैंड मतलब रेत और सैंड्स कर दिया तो क्या हो गया, सैंड्स कर दिया तो ये मरुस्थल हो गया, रेगिस्तान हो गया। एडवाइस का एडवाइसेस कर दिया तो दो सलाहें तीन सलाहें नहीं हुआ, बल्कि ये क्या बन गया, ये सलाहें नहीं बनके ये कमर्शियल इंफॉर्मेशन बन गया। तो इस धोखे मत आना, ऐसा इस भ्रम में मत आ जाना कि सर इसका बहुवचन है। नहीं नहीं, वाटर का बहुवचन नहीं है, बल्कि एस और एस लगा के हमने नए शब्द का निर्माण किया है, हमने नए शब्द का निर्माण किया है, समंदर हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा, अनकाउंटेबल नाउन का काउंटेबल नाउन जिसका हम बहुवचन बना सकते हैं, और अनकाउंटेबल नाउन वो है जिसका हम बहुवचन नहीं बना सकते हैं, जिसका हम बहुवचन नहीं बना सकते हैं। अब बात आती है कि मास्टर जी ढाई तीन लाख मान लीजिए है नाउन, तो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? How to identify a noun, how to identify a noun. एक नाउन को कैसे पहचाना जाए? पचास नाउन लिख कर दो, पचास शब्द लिख कर दे दो, तो फिर मैं इस बीच में कैसे पहचान पाऊंगा कि ये नाउन है? जैसे बच्चा बोल रहा था कि master ji part of speech पहचानने में दिक्कत आती है, तो वही दिक्कत की मैं बात कर रहा हूं कि कैसे पहचानोगे कि ये नाउन है, कैसे पहचानोगे कि ये प्रोनाउन है। How to identify a noun, कैसे इसे पहचाना जाए, कैसे पहचानेंगे हम इसे? तो नाउन को हम कैसे पहचानेंगे, ये बहुत आसान है, और इस बात को हम आज नहीं, हम इस बात को कल जानेंगे। आज आप आए, हमें आपने ध्यान से सुना, पूरा डेढ़ घंटा आपने मुझे दिया। वोकैबुलरी मैं बताऊंगा, जो ऑनलाइन जुड़े हैं बच्चे उन्हें तो वोकैब प्रैक्टिस से मिल रहा होगा, जो ऑफलाइन जुड़े हैं उनको भी ये सारी चीज़ें ऑनलाइन कैसे मुहैया करवाया जाए, ये सारी चीज़ें आपको बता दी जाएगी। एक दो दिन में सब चीज़ क्लियर हो जाएगा कैसे कैसे होगा। आज की बात यहीं तक रखते हैं। रोहतक वाले बच्चों के बहुत बहुत नमस्कार, पटना वाले बच्चों को भी बहुत बहुत नमस्कार। पटना में इतनी भारी संख्या में बच्चे मौजूद है। बस यही आप सबसे आग्रह है कि प्लीज थोड़ा सा कोरोना का भी ख्याल रखना कि कोरोना आपको टच न कर पाए, अदरवाइज मुझे बहुत मलाल होगा और पांडे जी के बहुत दुख, दुख होगा। कोरोना कुछ करेगा तो नहीं, लेकिन दो चार पाँच दस दिन के लिए परेशान कर देगा आपको, तो प्लीज ध्यान रखिएगा।
अदरवाइज मुझे लगता है कि आप लोग इतने बाहुबली हैं कि आ, बिहार में इतनी संख्या में रैली हुई, कहीं कोरोना कुछ हुआ नहीं। तो फिर भी हाँ, अपना prevention is better than cure, अपना ध्यान रखिएगा। रोहतक वाले बच्चों को, पटना वाले बच्चों को, और जो मुझे इंस्पेक्टर सौरभ सौरभ सामंत जी, आप गजब, ध्रुव यादव जो गजब पढ़ाते हो, आप गजब सुनते हो ना, इसलिए आपको लगता है मैं गजब पढ़ाता हूं। अपना ध्यान रखिएगा। Thank you so much. Rohit Shukla ji, Prince ji, Yadav ji, Rohit ji, Sahil ji, Ashutosh ji, Pinky ji, सबको बहुत बहुत नमस्कार। फिर मिलेंगे कल सेम टाइम सेम जगह। ध्यान रखिएगा। और ध्यान रखिएगा, अब जो ऑफलाइन में जो क्लासेस दी जाएगी अब पहले से बेहतर तरीके से, क्योंकि आपके पास ऑनलाइन का भी सपोर्ट होगा, तो बेहतर अंदाज में, और जितना मैं मानता हूं कि ऑफलाइन में एक बच्चा बेहतर पढ़ सकता है, अपना सर्वांगीण, अगर मजबूरी है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सर्वांगीण विकास की बात करें, जो क्लास में मजा है, क्लास में एक दूसरे को चेहरे को देख के जो अंदर में जो चमक आती है, वो फिर ऐप में ऐसा हो नहीं सकता है। फिर भी बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, have a nice time, enjoy yourself, God bless all of you. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीसा लेते रहिए। बहुत बहुत पटना वाले बच्चों को, ऐप वाले बच्चों को, सबको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.